नमस्कार दोस्तों, Tech Scan के एक बिल्कुल नए फ्रेश और एक्साइटिंग एपिसोड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो के अंदर मैं reliance jio और एयरटेल का जो 5G service launch होने वाला है उसे मैं एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ। दोस्तों, इससे पहले मैं 5G के बारे में काफ़ी सारे वीडियोस बना चुका हूँ। कौन से कंपनी किस टाइप ऑफ स्पेक्ट्रम को यहाँ पर परचेस किया है, कौन से कंपनी किस टाइप ऑफ 5G service आप लोगों के लिए लॉन्च करेंगे, काफ़ी सारे वीडियोस में बना चुका हूँ। लेकिन फिर भी बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं कि हमें एयरटेल के 5G के साथ जाना चाहिए या Jio के 5G के साथ जाना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर एक बहुत ही कंफ्यूजिंग स्टेटमेंट एयरटेल के सीटीओ रणदीप सेखन जी की तरफ से निकल के आए हैं कि अगर आप एक 5G phone आज के डेट के अंदर ऑलरेडी यूज़ कर रहे हैं तो अगर आप reliance jio के 5G के साथ जाते हैं तो हो सकते हैं कि आपके फ़ोन के अंदर reliance jio का 5G सपोर्ट ही ना करे। तो बहुत सारे कॉन्ट्रोडिक्टरी स्टेटमेंट्स जो वो हमारे पास निकल के आए हैं, तो इस वीडियो के अंदर मैं पूरा जो डिटेल्स है वो क्लैरिफाई करने की कोशिश करूंगा और आपको डिसाइड करने में काफ़ी ज़्यादा आसानी हो जाएंगे क्या एयरटेल के 5G सुपीरियर होने वाला है या reliance jio के 5G सुपीरियर होने वाला है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिस वीडियो के अंदर मैंने कहा था कि भारत के अंदर जो 5G सर्विस आएंगे, अगर 5G सर्विस आ जाते हैं तो 4G सर्विस का कंडीशन क्या कुछ होने वाला है। तो वहाँ पर जो एनालिसिस के अंदर रिजल्ट हमारे पास निकल के आया था वो Jio के लिए कुछ अलग निकल के आया था, एयरटेल कंपनी के लिए कुछ अलग निकल के आया था, क्योंकि Jio जो है वो 5G के स्टैंड अलोन आर्किटेक्चर के साथ जा रहे हैं, जहां पर 4G और 5G ये जो दो सर्विसेज है ये reliance jio की तरफ से कंप्लीटली डिफरेंट होंगे। जहां पर एयरटेल के अंदर 5G NSA आएंगे और NSA के अंदर मेनली 4G और 5G जो वो एक ही नेटवर्क के ऊपर रहेंगे। तो 5G लॉन्च होने के बाद 4G के स्पीड जो वो काफ़ी ज़्यादा कम हो जाएंगे। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट जो बात है वो है कंपेटेबिलिटी, क्योंकि आज के डेट के अंदर जो 5G फ़ोन आप परचेस करते हैं वहाँ पर 12-14 5G बैंड्स आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। लेकिन आज से एक से दो साल पहले जो भी स्मार्टफोन यहाँ पर लॉन्च हुआ था वो सारे स्मार्टफोन के अंदर मेनली 2, 3 या 4 5G बैंड अवेलेबल था। आ, क्या वो सारे 5G बैंड आ, मतलब Jio की तरफ से जो 5G स्टैंडअलोन आर्किटेक्चर वाला 5G को लॉन्च किया जाएगा, क्या वो सपोर्ट करेंगे? देखिए, एयरटेल के सीटीओ रणदीप सेखन जी की तरफ से एक कॉन्ट्रोवर्शियल स्टेटमेंट को दिया गया था कि एयरटेल जो अपने 5G सर्विस को लॉन्च करेंगे वो 5G NSA के साथ आएंगे, जिसके अंदर अगर आप एयरटेल के 4G सिम कार्ड को यूज़ कर रहे हैं तो उस सिम कार्ड को अपग्रेड करने की भी आपको ज़रूरत नहीं है। और 100% मोबाइल फ़ोन जो भी 5G एनेबल्ड है आज के डेट के अंदर भारत के अंदर जो भी मोबाइल फ़ोन सेल हुआ है वो हर एक मोबाइल फ़ोन एयरटेल के 5G को सपोर्ट करेंगे। जहां पर उनकी तरफ से Jio को तो डायरेक्ट नाम नहीं लिया गया, लेकिन उनकी तरफ से ये भी बताया गया कि जो भी कंपनी 5G SA के साथ आने वाला है, 5 में से 4 स्मार्टफोन जो है वो 5G SA को सपोर्ट नहीं करेंगे। इसका मतलब सिंपली एक ही ऐसे स्मार्टफोन होंगे, अगर मैं 5 स्मार्टफोन की बात करता हूँ उसमें से सिंपली एक ही स्मार्टफोन होंगे जहां पर 12 14 5G बैंड से, तो सिंपली उसी के अंदर हमें 5G स्टैंडअलोन आर्किटेक्चर सपोर्ट करना हुआ देखेंगे। मतलब जो Jio का 5G है वो मेनली उसी स्मार्टफोन के अंदर सपोर्ट करेंगे। उल्टा Jio की तरफ से यहाँ पर बताया गया है कि Jio के अंदर जो 5G सर्विस को यहाँ पर चालू किया जा रहा है उसके अंदर हर एक स्मार्टफोन यहाँ पर कवर होने वाला है। तो अगर आप किसी भी टाइप ऑफ स्मार्टफोन को यूज़ कर रहे हैं, 5G एनेबल स्मार्टफोन को यूज़ कर रहे हैं, भारत के अंदर Jio और एयरटेल दोनों का ही 5G सर्विस आप यूज़ कर पाएंगे। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि यहाँ पर 5G सपोर्ट नहीं करेंगे, वहाँ पर 5G सपोर्ट करेंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हो सकते हैं कि कवरेज थोड़ा आपको ऊपर नीचे मिल सकते हैं, लेकिन 5G सपोर्ट करेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसके बाद नेक्स्ट जो सवाल हमारे पास निकल के आते हैं कि कौन सा सर्विस ज़्यादा एफिशिएंट है। अभी देखिए Jio के पास एक प्लस पॉइंट है कि 700 मेगाहर्ट्ज वाला जो बैंड है, जो मोस्ट एफिशिएंट बैंड है, जो Jio ने इस स्पेक्ट्रम ऑक्शंस के अंदर परचेस कर लिया। मतलब Jio के अंदर एक कॉम्पिटिटिव एडवांटेज पहले से ही आ गया, क्योंकि 700 मेगाहर्ट्ज वाला बैंड अगर लॉन्च करते हैं Jio तो यहाँ पर स्टैंडअलोन 5G वो लॉन्च करेंगे और सेकेंड जो है उसके अंदर इंडोर कवरेज आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाएंगे। 5G का मेन जो आ, मतलब एनिमी अगर मैं बात करता हूँ तो वो है ऑब्स्टेकल। घर के दीवार भी 5G सिग्नल के ऊपर बाधा क्रिएट कर सकते हैं, लेकिन ये जो 700 मेगाहर्ट्ज वाला बैंड है ये reliance jio के लिए गेम चेंजर बन सकते हैं, क्योंकि इसी पर्टिकुलर नेटवर्क बैंड को reliance Jio mainly 5G standalone के लिए यूज़ करेंगे, जो बहुत ही बढ़िया इंडोर कवरेज यहाँ पर प्रोवाइड करेंगे। आज के डेट के अंदर अगर मैं एयरटेल कंपनी की बात करता हूँ तो वो मेनली 5G NSA के साथ जा रहा है, लेकिन एक टाइम तो ज़रूर आएगा एयरटेल भी 5G SA के अंदर कन्वर्ट करना पड़ेगा, क्योंकि अल्टीमेट जो गोल हर एक टेलीकॉम कंपनी का है वो है 5G SA। Airtel और reliance jio दोनों कंपनी के अंदर काफ़ी सारे पैसे इन्वेस्ट करने के लिए, लेकिन एयरटेल का कहना यह है कि हम सबसे पहले 5G NA के साथ जाएंगे, उसके बाद 5G SA के ऊपर जाएंगे। और इसके पीछे एक लॉजिक है कि अभी के टाइम के अंदर मार्केट के 90% स्मार्टफोन जो है वो मेनली 4G स्मार्टफोन है। तो अगर 5G एयरटेल लॉन्च भी कर देते हैं तो वहाँ पर बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो 5G के ऊपर शिफ्ट नहीं करेंगे, जो 4G के अंदर ही रहेंगे। तो एयरटेल अगर 5G NSA को लॉन्च करते हैं तो डेफिनेटली उन्हें ज़्यादा खर्चे यहाँ पर नहीं होंगे, उन्हें काफ़ी कम खर्चों के अंदर 5G सर्विस अवेलेबल मिल जाएंगे। तो एयरटेल चाहते हैं कि वहाँ पर जो 5G सर्विस एयरटेल लॉन्च करेंगे इनिशियल स्टेज के अंदर, वहाँ पर रेवेन्यू जनरेट करके उसे बाद में 5G SA के ऊपर इन्फ्यूज़ किया जाएगा। इसका मतलब एयरटेल डायरेक्टली अभी के टाइम के अंदर अपने से पैसे इन्फ्यूज़ नहीं कर रहे, मेनली वो 5G NSA के साथ जा रहा है। पहले 5G का टेस्ट लोगों को चखाया जाएगा, उसके बाद जो है उसी पैसे को यूज़ करके वो मेनली 5G SA सर्विस को लॉन्च करेंगे। तो ये प्रोसीजर थोड़ा लंबा होने वाला है, लेकिन reliance jio का एक ही फंडा है, हम जो कस्टमर्स को प्रोवाइड करेंगे वो बेस्ट प्रोवाइड करेंगे और इसी कारण से वो 4G और 5G दोनों सेगमेंट को बिल्कुल अलग कर दिया है। 5G वो स्टैंड अलोन के साथ जा रहा है, जहां पर सुपीरियर क्वालिटी 5G सर्विस और हाई स्पीड के साथ मिलने वाला है। और Jio के अंदर काफ़ी सारे एडवांटेजेस है, मेनली ऐसे बहुत सारे एक्सक्लूसिव स्पेक्ट्रम जो होल्डिंग्स है वो मेनली Jio के पास ही है। और Jio की तरफ से ये अनाउंस भी कर दिया कि इस साल के दिवाली के टाइम चार मेजर सिटीज़ दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता, चार सिटीज़ के अंदर हमें 5G सर्विस देखने के लिए मिल जाएंगे reliance jio के अंदर। अभी देखते हैं कोलकाता के अंदर अगर आते हैं तो मैं डेफिनेटली उसका चेकआउट जो है वो डेफिनेटली करूंगा, तो उसके लिए भी स्टे ट्यून ज़रूर रहिएगा। तो ये सारे अपडेट्स हमारे पास निकल के आ रहा था, छोटा सा वीडियो बनाकर आपको बता दिया। अगर वीडियो पसंद आए, कुछ नई जानकारी मिला तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके पास में लाइक को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो डेली बेसिस देखने के लिए। Thanks for watching, bye and take care. आपसे उससे मुलाकात होगी ऐसी कोई नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा।